नमस्कार दोस्तों, क्या रशिया ने वाकई ऐसी मिसाइल बना ली है जो न्यूक्लियर रिएक्टर के माध्यम से चलती है और जिसकी रेंज अनलिमिटेड है? ऐसी मिसाइल के फायदे क्या रहेंगे और नुकसान कितना होगा, ये जानेंगे इस वीडियो में। साथ ही जानेंगे कि कैसे रशिया ने अपने आक्रामक तरीके से दुनिया के कई देशों को बुरी तरह से टेंशन में डाल दिया है। कहीं रशिया के आक्रामक होने की वजह अमेरिका तो नहीं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। रशिया और अमेरिका दोनों ही इस दुनिया की महाशक्ति हैं। दोनों के पास एक से एक ताकतवर हथियारों का पूरा जखीरा मौजूद है। ये दोनों ही देश बाकी देशों को न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन का ज्ञान देते हैं। ये कहते हैं कि हम दुनिया से परमाणु हथियारों को पूरी तरह से समाप्त करना चाहते हैं, लेकिन वास्तव में दोनों अमेरिका और रशिया दुनिया की आंखों में धूल झोंककर अपने न्यूक्लियर हथियारों के जखीरे को लगातार बढ़ा रहे हैं और इन्हें चलाने के नए-नए तरीके खोज रहे हैं। दोनों ही देश चोरी छिपे एक ऐसी मिसाइल को बनाने में लगे हुए हैं जो साधारण रॉकेट इंजन की बजाय न्यूक्लियर पावर्ड इंजन से चले। अगर हम लंबी दूरी या 5000 किलोमीटर या इससे अधिक दूरी तक जाकर मार कर सकने वाली मिसाइल्स की बात करें, जिन्हें इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स भी कहते हैं, ऐसी मिसाइल्स का ज्यादातर वजन उसके ईंधन या फ्यूल के रूप में होता है जो इसे इतनी दूरी तक ले जा सके। ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल का आकार तो काफी बड़ा होता है, परंतु ये वास्तव में ज्यादा वॉरहेड या पेलोड नहीं ले जा पाती है। रशिया और अमेरिका इसी कमी को पूरा करने के लिए रॉकेट इंजन की जगह न्यूक्लियर इंजन लगाने की कोशिश कर रहे हैं। साधारण बैलिस्टिक मिसाइल का आकार काफी बड़ा होता है, इसलिए इन्हें रडार व सैटेलाइट के माध्यम से आसानी से ट्रैक किया जा सकता है और एक अच्छे एयर डिफेंस सिस्टम जैसे कि एस फोर हंड्रेड आदि से डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। Nuclear powered missile में हजारों लीटर ईंधन की बजाय एक छोटा न्यूक्लियर रिएक्टर लगा दिया जाता है। इससे बैलिस्टिक मिसाइल का आकार काफी छोटा हो जाएगा। इससे मिसाइल ज्यादा बड़े पेलोड को ले जा सकेगी, यानी ज्यादा बड़े वॉरहेड या ज्यादा बड़े, ज्यादा पावरफुल न्यूक्लियर हथियार को ले जा सकेगी। न्यूक्लियर पावर्ड होने से इसकी स्पीड भी काफी बढ़ जाएगी और इसकी रेंज 5000 किलोमीटर या 8000 किलोमीटर से कहीं ज्यादा बढ़कर लगभग अनलिमिटेड हो जाएगी। यह मिसाइल कई दिनों तक लगातार उड़ती रह सकेगी और लाखों किलोमीटर की दूरी भी तय कर सकेगी। इससे फायदा यह होगा कि सही लोकेशन पर इसे पहुंचाने के लिए दुश्मन देश के एयर डिफेंस सिस्टम को चकमा देकर इसकी मारक क्षमता को 100% तक सुनिश्चित किया जा सकेगा।
इस मिसाइल के लिए जो सिद्धांत तैयार किया गया है उसके अनुसार पहले एक रॉकेट मोटर मिसाइल को ऊपर उठाकर ऐसी ऊंचाई तक पहुंचाएगा जहां से इसका ramjet इंजन चालू हो सके। ramjet इंजन बहुत तेजी से ठंडी हवा को कंप्रेस करके आगे से अंदर खींचता है और फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की वजह से बहुत गर्म हवा को बहुत तेज गति से पीछे की ओर धकेला जाएगा, जिससे मिसाइल को supersonic गति प्राप्त होगी। जहां दुनिया भर के वैज्ञानिक ऐसी मिसाइल को एक गलत आइडिया बता रहे हैं और इसके निर्माण से बचने की सलाह दे रहे हैं, तो वहीं अमेरिका और खासतौर पर रशिया इसे बनाने में जी जान से जुटे हुए हैं। अगर ये खतरनाक मिसाइल बन जाती है तो एक बार में ही इतने बड़े परमाणु हथियार को ले जा पाएगी जिससे एक बड़े देश का नामो निशान मिट सकता है। दुनिया भर के वैज्ञानिकों की चिंता के कुछ प्रमुख कारण हैं। पहला तो ये कि अगर यह मिसाइल लॉन्च होती है तो बिना प्रोटेक्टिव शील्ड के न्यूक्लियर रिएक्टर से लगातार न्यूक्लियर गैसों व रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर मटेरियल सभी जगह फैलते चले जाएंगे। जहां से लॉन्च होगी वहां भी न्यूक्लियर मटेरियल के दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे। वातावरण बुरी तरह से रेडियो एक्टिव मटेरियल की वजह से दूषित होगा और चेरनोबिल जैसी घटना दोबारा घट सकती है। दूसरा कारण यह है कि अगर इस मिसाइल को एयर डिफेंस की मिसाइल से निशाना बनाया जाता है तो भी इसका न्यूक्लियर रिएक्टर ओवरहीट होकर वही नुकसान पहुंचाएगा जो परमाणु हथियार के द्वारा होता है। यानी कि दुनिया फिर वही तबाही देख सकती है जो 1945 में जापान में हुई थी। अमेरिका ने ही इस तरह की मिसाइल को बनाने की शुरुआत 60 और 70 के दशक में की थी और जिसे अब रशिया अंजाम तक पहुंचाने में लगा हुआ है। रशिया की इस कोशिश का किसी को पता भी नहीं चलता अगर कुछ दिन पहले इसको लोड करते समय आग नहीं लगी होती और आसपास के इलाकों में रेडियो एक्टिव मटेरियल की कॉन्सेंट्रेशन नहीं पड़ती तो दुनिया को पता ही नहीं चलता कि कितनी खतरनाक मिसाइल बनने जा रही है। यह एकमात्र ऐसा उदाहरण नहीं है जहां रशिया दुनिया की शांति को खत्म कर सकता है। रशिया कैसे दुनिया की शांति को खत्म करने की ओर अग्रसर है, इसका एक और उदाहरण देखिए। रशिया ने ऐलान किया है कि हमने अपने दो न्यूक्लियर मिसाइल ले जाने में सक्षम TU-160 supersonic jets को अमेरिका के क्षेत्र अलास्का के नजदीक उड़ाया है। जिस टुपोलेव TU-160 strategic jet की बात की जा रही है वह एक बार में ही 12 न्यूक्लियर मिसाइल को ले जा सकता है और यह एक बार में ही बिना रुके 12,000 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। दरअसल यह एक्सरसाइज रशिया ने इसी समय जानबूझकर अमेरिका को अपनी ताकत दिखाने के लिए की है, जब दोनों देशों में मिसाइल समझौते से पीछे हटने की बात हो रही है और दोनों देशों में काफी टेंशन देखने को मिल रही है। रशिया और अमेरिका ने काफी पहले एक समझौता किया था कि दोनों देश दुनिया में शांति बनाए रखने के उद्देश्य से लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का निर्माण बंद कर देंगे। अमेरिका आरोप लगा रहा है कि रशिया ने अपने मिसाइल प्रोग्राम को बंद करने की जगह उसे और आगे बढ़ा दिया है और avangard, zircon जैसी hypersonic nuclear capable missile भी बना ली है। रशिया ने यह भी कहा है कि जो TU-160 supersonic jet Alaska के नजदीक उड़ाए हैं उनमें जो न्यूक्लियर मिसाइल लगी है, उन्हें अमेरिका के एयर डिफेंस के नजदीक आए बिना ही काफी दूर से ही लॉन्च किया जा सकता है। रशिया ने दावा किया है कि वह नई कटिंग एज न्यूक्लियर मिसाइल के मामले में अमेरिका से जो हथियारों की रेस चल रही है उसे जीत रहा है और वह अमेरिका से काफी आगे निकल चुका है। रशिया अपने इन्हीं लंबी दूरी के supersonic missile carrying T U one sixty को और एडवांस बनाने के लिए इनमें नए उपकरण और नए एवोनिक्स भी लगा रहा है। रशिया के बढ़ते दबदबे का एक और उदाहरण देखिए। रशियन नेवी अपने अपग्रेडेड मिसाइल कॉर्वेट स्मर्च की मिसाइल की क्षमता को प्रदर्शित करती है। इसमें इसी जंगी जहाज से मिसाइल्स को हवा में उड़ते हुए टारगेट व जमीन पर स्ट्रेटेजिक एसेट्स को टारगेट करने की एक्सरसाइज की जाती है। और यह एक्सरसाइज कहां की जाती है? यह किया जाता है सी ऑफ जापान में, यानी कि जापान के समुद्री क्षेत्र में। जापान अमेरिका के सबसे नजदीकी सहयोगियों में से एक है और अमेरिका से बड़े पैमाने पर फाइटर जेट जैसे कि एफ फिफ्टीन ईगल व F thirty five stealth fighter jet आदि खरीदता है। जाहिर सी बात है कि अमेरिकी सहयोगी को टेंशन दी जाएगी और वो भी जापान को, जिसकी सुरक्षा की गारंटी अमेरिका ने 1960 से ही ले रखी है, तो अमेरिका की तो नींद उड़ना पक्का है। अमेरिका ने जापान में कई नेवल बेस भी बना रखे हैं और उनको सुरक्षित रखना भी अमेरिका के लिए जरूरी है। तो जाहिर सी बात है कि इस तरह की टेंशन किसी बड़ी लड़ाई का रूप बहुत जल्दी ही ले सकती है। पिछले दिनों भी इसी तरह का वाकया सामने आया था जब रशिया और चाइना ने एक अलायंस बनाकर एक ज्वाइंट एक्सरसाइज इसी क्षेत्र में की थी, जिसमें न्यूक्लियर मिसाइल को ले जाने लायक जेट्स, निगरानी वाले एयरक्राफ्ट व अवाक्स जेट्स ने जापान और साउथ कोरिया की समुद्री सीमाओं में जाकर काफी समय तक पेट्रोलिंग की थी। इस एक्सरसाइज की पूरी डिटेल्स आप ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो के माध्यम से चेक कर सकते हैं। रशिया और चाइना दोनों ही बहुत महत्वाकांक्षी हैं या एम्बिशियस देश हैं। रशिया के पास बेहतरीन हथियार हैं तो चाइना के पास पैसा और जासूसी के लिए कंप्यूटर एक्सपर्ट्स की पूरी फौज है। इन दोनों के अलायंस से पड़ोसी देशों के ऊपर हमेशा एक दबाव बना रहेगा। साथ ही अमेरिका, जिसे दुनिया में अपनी बादशाहत दिखाने की आदत पड़ चुकी है, उसके साथ भी गंभीर लड़ाई होने के आसार लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वैसे इस तरह की टेंशन से अमेरिका को अच्छा खासा फायदा भी होता है। अमेरिका पहले ही जापान से 100 से ज्यादा F thirty five air force version को खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट ले चुका है और अब जापान को ही 42 ऐसे F thirty five B short take off and vertical landing वाले वर्जन को बेच रहा है। इस तरह की टेंशन बनी रहती है तो अमेरिकी डिफेंस इंडस्ट्री की सेल्स बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। वैसे पिछले दिनों ऐसा ही एक एफ थर्टी फाइव जापान के समुद्र के ऊपर उड़ते समय रहस्यमयी तरीके से समुद्र में गिर गया था, जिसके बारे में डिफेंस एक्सपर्ट्स का दावा है कि इसे चाइनीज लोगों ने लेजर या माइक्रोवेव बीम्स के माध्यम से डिसेबल करके गिराया था। रशिया के लगातार आक्रामक होने की भी एक बड़ी वजह है।
यह अमेरिका द्वारा लगातार प्रतिबंधों के माध्यम से रशियन डिफेंस इंडस्ट्री को बर्बाद करने की कोशिश का जवाब देने से संबंधित है। अमेरिका अपने दबाव के माध्यम से बहुत सारे देशों को रशियन हथियार खरीदने से रोकता है। टर्की रशिया से S four hundred air defence system ना खरीदे, इसके लिए भी अमेरिका ने खूब जोर लगाया। ऐसी ही कोशिश भारत के साथ भी की गई। वो अलग बात है कि ना टर्की और ना ही भारत अमेरिकी दबाव में एस फोर हंड्रेड खरीदने से पीछे हटे, लेकिन अन्य छोटे देशों को अमेरिका जरूर रशियन हथियार, फाइटर जेट आदि खरीदने से रोक लेता है। इससे रशियन डिफेंस इंडस्ट्री को बार-बार नुकसान झेलना पड़ रहा है। सोवियत संघ के कई टुकड़े होने से रशिया कमजोर हो गया था, लेकिन अब दोबारा उसने उसी ताकत को प्राप्त कर लिया है और लगातार अमेरिका के खिलाफ आक्रामक होकर रशिया अपने एडवांस्ड हथियारों की नुमाइश भी कर पा रहा है, ताकि भविष्य में इन्हें अन्य देशों को आसानी से बेचा जा सके। लेकिन इतना जरूर होना चाहिए कि अमेरिका और रशिया के बीच की टेंशन विश्व शांति के लिए खतरा नहीं बन पाए और बाकी देश शांति से अपने लोगों की तरक्की सुनिश्चित कर सकें। दोस्तों, आपकी राय में क्या वाकई रशिया न्यूक्लियर पावर्ड और साथ ही न्यूक्लियर वॉरहेड वाली मिसाइल के माध्यम से दुनिया को एक परमाणु हथियारों वाली लड़ाई की ओर धकेल रहा है या नहीं? और साथ ही क्या तरह-तरह के तरीके अपनाकर अमेरिका जो रशिया की डिफेंस इंडस्ट्री को रोककर सिर्फ अपने हथियारों की बेचने की चाल चलता है, उसे देखकर रशिया का आक्रामक होना जस्टिफाइड है या नहीं? कृपया अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।